नमस्कार, मैं न्यूट्रिशनिस्ट निमिषा गौड़। दोस्तों, आज मैं बहुत ही शानदार, बहुत ही हेल्दी आपके लिए रेसिपी लेकर आई हूँ। गर्मियां चल रही है तो बेशक मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छा शरबत लेकर आई हूँ। और वो शरबत से वैसे सभी लोग अवगत हैं, बना के पीते भी होंगे हो सकता है, बट उसके जो बेनिफिशियल जो प्रॉपर्टीज है, उसकी जो बेनिफिट्स है, उससे बहुत ही कम लोग जानते हैं। तो बात कर रहे हैं हम कोकम की। बहुत ही मशहूर होता है, गुजरात में ज्यादा से ज्यादा यूज लिया जाता है उसको। तो कोकम दो फॉर्म में आता है, एक तो बिल्कुल ड्राई है ये कोकम, मेरे पास में बिल्कुल ही ड्राई, बिल्कुल सूखा हुआ है ये, और एक थोड़ा सा उससे हल्का सा गीलापन होता है, थोड़ा कम ड्राई होता है ये। तो आज हम ये जो हल्का सा गीला है ना, हल्का सा जो ड्राई हो रखा है, उसका हम लोग यूज करने वाले हैं। तो सबसे पहले जो मैंने थोड़ा सा प्रोसेस कर रखा है ताकि टाइम वेस्ट नहीं हो तो बता देती हूँ। ये वाला जो कोकम है, इसको मैंने 1 कप कोकम ले लिया था, 2 कप पानी के साथ में मैंने इसको 1 घंटे से भिगो रखा है। 2 कप पानी लीजिए, ल्यूकवार्म वाटर होना चाहिए, तो आप इसको 1 घंटे के लिए भिगो दीजिए। 1 घंटा काफी है इसको भीगने के लिए। और अगर आपके पास में ये वाला कोकम है जो बिल्कुल ड्राई हो रखा है, तो आप 6 से 7 घंटा भिगोइए इसी सेम रेशियो के साथ में। 1 कप ले लीजिए कोकम, 2 कप ले लीजिए पानी और 6 से 7 घंटे अच्छे से भिगो दीजिए। ये भी सेम वर्क करेगा जो हम लोग आज कर रहे हैं ये काम। तो अब हम जान लेते हैं, एक तो शरबत तो हम लोग तैयार कर देंगे, अब इसके बेनिफिट्स जान लेते हैं। बहुत ही शानदार बेनिफिट्स है, बहुत ही हेल्थ के लिए कितना ज्यादा अच्छा है। प्रॉपर्टीज के बारे में जान लेते हैं। विटामिन ए, सी, B3 है इसके अंदर, फॉलिक एसिड है इसके अंदर, जिंक है, मैग्नीशियम है, कार्ब्स है, बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टीज आप इसके अंदर देखेंगे, बहुत सारी प्रॉपर्टीज मिलेगी इसके अंदर, जिससे आप बहुत ही हेल्दी बना देता है। आप हेल्दी क्या बना देता है, कैल्शियम भी है इसके अंदर बहुत सारा, तो ये हड्डियों के लिए भी बहुत ज्यादा अच्छा है। अब हम देख लेते हैं, लू बहुत चल रही है अभी, बहुत गर्मियां हो रही हैं, तो आपके पेट से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है उसमें ये शरबत बहुत ही अच्छा काम करने वाला है। अगर आपको अल्सर है या आपको डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम हो रही है या आपका जैसे एसिडिटी का प्रॉब्लम, खाना खाते अगर पेट जल रहा है, तो ये शरबत पियेंगे तो काफी आपको फर्क पड़ेगा। आपकी त्वचा को एकदम से रंगत दे देता है ये, बहुत ही अच्छी इसमें जो प्रॉपर्टीज मैंने आपको बताई थी उसके कारण बहुत पोषक तत्व है इसके अंदर। मेटाबॉलिज्म को बहुत दुरुस्त कर देता है ये। तो मेटाबॉलिज्म अगर दुरुस्त होगा तो मैंने आपको पहले ही बता रखा है, तो आपके वेट लॉस में भी ये बहुत ज्यादा सहायक है। इम्यूनिटी बूस्टर है ये बहुत ही अच्छा। तो अगर इतनी सारी प्रॉपर्टीज है, इतने सारे न्यूट्रिएंट्स हैं, तो क्यों नहीं हम ये शरबत पिए। फटाफट से तैयारी कर लेते हैं इसकी रेसिपी की। तो ये भिगो के रख दिया है मैंने, अब 1 घंटा हो चुका है। अब हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलेंगे। तो पहले इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं हम, और जितना हमने कोकम लिया है ना उतना ही मैं शुगर ले रही हूँ उसके अंदर।
एक मिश्री भी आती है तो वो भी आप यूज कर सकते हैं। सेम रेशो में ले लेना, 1 कप आप ले लेना। अभी मुझे अवेलेबल नहीं हुआ, अदरवाइज मैं वो मिश्री ही यूज करती। थोड़ा व्हाइट नमक लगेगा, थोड़ा ब्लैक सॉल्ट लगेगा, काली मिर्च का पाउडर लगेगा और पानी लगेगा। तो बिल्कुल सिंपल इंग्रेडिएंट्स। तो सबसे पहले ये जो कोकम हमने भिगोया था उसको हम अच्छे से पीस लेंगे, अच्छा सा पल्प तैयार कर देंगे हम। और अगर अच्छा सा भिगा हुआ होगा तो बहुत जल्दी से पल्प तैयार हो जाएगा। ये देखिए, अच्छे से देखिए पल्प तैयार हो चुका है। और हमारे अब नेक्स्ट प्रोसेस पे चलते हैं। तो नेक्स्ट प्रोसेस में मैंने स्टोव पे रख दिया है एक पैन और एक कटोरी में यहाँ पे ऐड कर रही हूँ शुगर, और अब एक ही कटोरी में यहाँ पे पानी ऐड करूंगी और इसे अच्छे से, इसका कुछ भी चाशनी नहीं तैयार करना है, बस थोड़ा सा मेल्ट हो जाए शुगर तब तक हम इसे हिलाते रहेंगे। और जैसे ही शुगर मेल्ट हो जाती है तो ये पल्प हम इसमें मिक्स कर देंगे। मुझे इसका कलर बहुत ज्यादा पसंद आता है। और ये देखिए, अब थोड़ा सा इसे मिक्स कर देते हैं और अब हम इसके अंदर ऐड कर देते हैं हमारे कुछ और इंग्रेडिएंट्स। तो बिल्कुल थोड़ा सा मैं यहाँ पे वाइट नमक ऐड कर रही हूँ, स्वाद के अनुसार आप ऐड कर दीजिए। थोड़ा सा मैं यहाँ पे काला नमक ऐड कर रही हूँ, ये भी आप स्वाद के अनुसार कर सकते हैं। 3 से 4 चुटकी मैं यहाँ पे ब्लैक पेपर ऐड कर रही हूँ। आप इसमें जीरा पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, आप इसके अंदर अदरक भी ऐड कर सकते हैं। बिल्कुल थोड़ा सा छोटा सा पीस ले लीजिए अदरक का और आप इसको कस के इसमें ऐड कर दीजिए। वो डिपेंड करता है आपको अदरक का स्वाद कैसा लगता है। और अब हम इसे लगातार हिलाते रहेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर, जब तक कि थोड़ा सा सिरप के फॉर्म में नहीं आ जाए। तो ये देखिए थोड़ा थिक होना शुरू हो चुका है और इस स्टेज पे हम हाफ लेमन का जूस ऐड कर देंगे और भी टेस्ट अच्छा हो जाएगा। और इसे अब बस आधे से 1 मिनट हम इसे और पकने देंगे। आधे से 1 मिनट बाद में ये देखिए इतना अच्छा थिक हो चुका है और हमको इसका इतना ही थिकनेस चाहिए। फ्लेम ऑफ कर देते हैं और अब हम इसको सिरप को छान लेते हैं, क्योंकि हमको कोई भी रेशा नहीं चाहिए जब हम शरबत बना रहे हैं उसका।
तो ये देखिए अच्छे से छन चुका है और इसे अलग रख देंगे और इसे बिल्कुल अच्छे से ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद में इसको एयर टाइट कंटेनर या अच्छे कांच की बोतल में इसे सेव कर रख सकते हैं। तो हमारी सिरप ठंडी हो चुकी है और ये देखिए ठंडी होने के बाद में इतनी गाढ़ी हो जाती है। तो ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा देर तक नहीं उबालें, नहीं तो बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो आप सबसे पहले चलिए शरबत तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले हम डाल रहे हैं फ्रेश मिंट लीव, उसके बाद में डाल रहे हैं आइस क्यूब्स, जो कि पूरी तरीके से ऑप्शनल है, बट अगर गर्मी है तो अच्छा है आइस क्यूब्स ऐड करें तो। अब इसमें हम डालेंगे 2 टेबल स्पून के करीब, या आप अपने स्वाद के अनुसार भी ले सकते हैं। हम डाल रहे हैं जो सिरप तैयार करी थी वो, थोड़ा सा हम काली मिर्च का पाउडर, बिल्कुल ऑप्शनल है, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम ऐड कर देते हैं बिल्कुल ठंडा पानी और देखिए तैयार है ये आपकी बहुत ही हेल्दी, बहुत रिफ्रेशिंग, एकदम से बॉडी में एकदम ठंडक पैदा करने वाली कोकम का शरबत।
दोस्तों आपने देखा कितनी जल्दी से बहुत ही हेल्दी शरबत बनकर तैयार हो गया है। आप जरूर से बनाइए और कैसा बना कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। ये जो बहुत ही गर्मी हो रही है ना, बच्चे जब जाते हैं लू में जा रहे हैं बाहर, नॉर्थ साइड में बहुत ज्यादा गर्मी हो रही है, तो स्कूल से जब आएंगे ना बिल्कुल गर्मी से बेहाल होकर, तो ये शरबत पी के उनको बहुत ही अच्छा लगने वाला है। अपने बच्चों के लिए जरूर से बनाइए, खुद भी पीजिए। बिल्कुल खट्टा मीठा टेस्ट है इसका, बच्चों को तो बिल्कुल पसंद आने वाला शरबत है। तो जब मेरे सामने बहुत ही हेल्दी चीज रखी हो तो मैं वेट नहीं कर सकती, तो मैं पीने जा रही हूँ इसको आराम से। और आप जरूर से ये रेसिपी तैयार करके मुझे जरूर बताएं। आगे भी वीडियोस देखते रहें। नमस्कार।